अस्सलाम वालेकुम students, hope so you all will be fine. आज का लेक्चर Exercise 1.3 के Question 8 से रिलेटेड है। इसके फर्स्ट टू पार्ट्स हम ऑलरेडी लास्ट लेक्चर में सॉल्व कर चुके हैं। आज हम पार्ट नंबर 3 सॉल्व करेंगे। वो गिवन है A plus A transpose is a symmetric. हमने ए प्लस ए ट्रांसपोज को सिमेट्रिक प्रूव करना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको सिमेट्रिक की कंडीशन पता होनी चाहिए। जैसे कि मेरे पास कोई भी एक मैट्रिक्स है, लेट सपोज ए है या बी है, मैं यहाँ पे बी लिख लेती हूँ। बी एक मैट्रिक्स है, हमने अगर इसको सिमेट्रिक प्रूव करना हो तो जो इसका ट्रांसपोज है वो उसी के इक्वल है। ये एक्चुअली सिमेट्रिक की कंडीशन है, ये मैं आपको एक्सप्लेन करने के लिए इधर लिख रही हूँ। तो इसी तरह से अब मेरे पास है ए प्लस ए ट्रांसपोज, तो हमने इसका क्या करना है, जो ए प्लस ए ट्रांसपोज है ना, इसको सिमेट्रिक प्रूव करना है ना, तो हम जो इसका होल ट्रांसपोज होगा उसको इसी के इक्वल लिखेंगे, यानी ए प्लस ए ट्रांसपोज के इक्वल। ये एक्चुअली हमने प्रूव करना है ये कंडीशन। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम ए प्लस ए ट्रांसपोज को सिंप्लीफाई करते हैं। ए की जगह ए का मैट्रिक्स लिख लें, क्वेश्चन में गिवन है, प्लस फिर ए की जगह दोबारा ए का मैट्रिक्स, और फिर इसके ऊपर टी है तो यहाँ पे भी टी लगा देंगे, यानी इसका ट्रांसपोज लेंगे। तो अब इनको प्लस तो नहीं कर सकते, क्यों? क्योंकि इसके ऊपर तो टी है। सबसे पहले हम इसका ट्रांसपोज लेंगे, तो आप इसको एज इट इज़ लिखें और इसका ट्रांसपोज ले लें। रो को कॉलम की फॉर्म में लिखते हैं जब ट्रांसपोज लेते हैं, इसी तरह इस रो को भी कॉलम की फॉर्म में लिख लेंगे। अब ये सिंपल हो गया, टी ख़त्म हो गया, हमने ट्रांसपोज ले लिया। अब इनको प्लस करेंगे, कैसे करना है, 1 प्लस 1, 2 प्लस 0, फिर 0 प्लस 2, फिर 1 प्लस 1। अब इनको प्लस करें, क्या आएगा, 2, इधर भी क्या आ जाएगा 2, यहाँ पे भी 2 और इधर भी 2। अब आपने क्या करना है, इसका क्या लेना है, इसकी कंडीशन के अकॉर्डिंग इसका ट्रांसपोज, यानी इस पूरे, तो हम क्या करेंगे, होल ट्रांसपोज लेने के लिए इसकी दोनों साइड्स पे होल ट्रांसपोज ले लेंगे, इधर भी और यहाँ पे भी। तो ये तो एज इट इज़ लिखेंगे, ए प्लस ए ट्रांसपोज का होल ट्रांसपोज, और इसका हम ट्रांसपोज लेंगे। ट्रांसपोज जब लेते हैं तो रो को कॉलम की फॉर्म में लिखते हैं, इसी तरह इस रो को भी कॉलम की फॉर्म में लिखते हैं। और आप देख सकते हैं ये आंसर किसके इक्वल है, ए प्लस ए ट्रांसपोज के आंसर के इक्वल है ना। तो हम इसकी जगह दोबारा लिख सकते हैं ना ए प्लस ए ट्रांसपोज, और ये एज इट इज़। तो इट्स मीन अब ए प्लस ए ट्रांसपोज का जो होल ट्रांसपोज है वो उसी के इक्वल आ गए। इट्स मीन हमने इसको सिमेट्रिक प्रूफ कर दिया, तो हम यहाँ पे लिख देंगे A plus A transpose is a symmetric.
ठीक है, ये हमने इसको प्रूव कर दिया। अब इसका पार्ट नंबर फोर है, ये क्या है, A minus A transpose is skew symmetric, ये हमने प्रूव करना है। तो स्क्यू सिमेट्री के लिए आपने सिंपल जो है ना माइनस लगा लेना है। सिमेट्रिक कंडीशन ये थी ना, जैसे कि ए भी हो सकता है बी भी हो सकता है, बी ट्रांसपोज इक्वल होना चाहिए बी के, लेकिन स्क्यू सिमेट्रिक में क्या होगा, ये जो बी है इसका ट्रांसपोज इक्वल होना चाहिए माइनस बी के। ये आपको मैं समझाने के लिए बी लिख रही हूँ, आप वैसे डेफिनेशन के अकॉर्डिंग इधर ए है, ठीक है। अब इसी तरह हमने क्या किसको स्क्यू सिमेट्रिक प्रूव करना है, ए माइनस ए ट्रांसपोज को स्क्यू सिमेट्रिक प्रूव करना है। तो it's mean हमें क्या प्रूव करना है, ए माइनस ए ट्रांसपोज है जो, इसका जो होल ट्रांसपोज है इसके अकॉर्डिंग, ठीक है, इसका जो होल ट्रांसपोज है वो किसके इक्वल आना चाहिए, माइनस, और वो ये आपने एज it is लिख देना है ए माइनस ए ट्रांसपोज, ठीक है, यानी इसके नेगेटिव के ट्रांसपोज के इक्वल आना चाहिए। अब आपने क्या करना है, इसको फर्स्ट ऑफ ऑल सिंप्लीफाई करना है। ए माइनस ए ट्रांसपोज को सिंप्लीफाई करने के लिए ए की जगह ए का मैट्रिक्स लिख लें जो आपके पास क्वेश्चन में गिवन है, माइनस फिर ए की जगह ए का मैट्रिक्स और उसके ऊपर टी है तो इधर भी टी लगा देना है। अब इसका ट्रांसपोज लेना है तो इसको एज it is लिखें, रो को कॉलम की फॉर्म में लिखते हैं, इस रो को भी कॉलम की फॉर्म में। अब माइनस है तो इसको माइनस करेंगे, one minus one, two minus zero, zero minus two और वन माइनस वन। माइनस करने पे क्या आ जाएगा, तो अब इनको माइनस करने पे क्या आएगा, ज़ीरो, इधर आ जाएगा टू, यहाँ पे क्या आता है माइनस टू और इधर ज़ीरो। तो अब ये हमारे पास किसका आंसर आया था, ए माइनस ए ट्रांसपोज का। तो इसकी कंडीशन के अकॉर्डिंग यहाँ पे अब इसका क्या लेना है, ट्रांसपोज, यहाँ पे टी है ना, तो it's mean हम इसके दोनों साइड पे अब क्या लेंगे, ट्रांसपोज। इसको पहले एज it is लिखें, तो ट्रांसपोज लेने के लिए हम होल ट्रांसपोज एक इधर लेंगे और इस साइड पे भी लेंगे। तो अब इस ये एज it is लिखना है और इसका जब ट्रांसपोज लेंगे तो रो को कॉलम की फॉर्म में कन्वर्ट कर देंगे, इस तरह इस रो को भी कॉलम की फॉर्म में कन्वर्ट कर देंगे। और आप देख सकते हैं इसकी जो कंडीशन है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे अब बाहर क्या होना चाहिए, माइनस, तो हम क्या करेंगे, माइनस चाहिए हमें, तो हम यहाँ से माइनस को कॉमन ले लेंगे। माइनस को कॉमन लेंगे तो आप देख सकते हैं जहाँ पे माइनस है वहाँ प्लस हो जाएगा और जहाँ प्लस है वहाँ माइनस हो जाएगा, और ज़ीरो के साथ तो कोई साइन नहीं लगता, ज़ीरो वाली वैल्यू एज it is रहेगी, और जिनके साथ माइनस है वहाँ प्लस हो जाएगा और जहाँ प्लस है यानी कोई साइन नहीं है वहाँ पे माइनस आ जाएगा जब आप माइनस को कॉमन लेंगे। तो अब ये ये वाला जो मैट्रिक्स है ये किसके इक्वल है, ए माइनस ए ट्रांसपोज के। तो हम क्या करेंगे, इसकी जगह पे क्या लिख लेंगे, ए माइनस ए ट्रांसपोज और ये माइनस एज इट इज़ और ये वाली वैल्यू भी एज इट इज़। तो आप देख सकते हैं इसकी जो कंडीशन थी वो हमने यही प्रूफ करनी थी ना कि ए माइनस ए ट्रांसपोज का जो होल ट्रांसपोज है वो उसके नेगेटिव के इक्वल आए, तो तब ये स्क्यू सिमेट्रिक होगी। तो हम कह सकते हैं ना कि A minus A transpose is skew symmetric.